जय श्री कृष्ण। आज लघुसिद्धान्त कौमुदी का हल संधि का डः सि धुट सूत्र है और ये सूत्र पाणिनीय अष्टाध्यायी के आठवें अध्याय के तीसरे पाद का उनतीस नंबर सूत्र है। यह सूत्र कहता है, डात परस्य सस्य धुड़वा, डात परस्य अर्थात डकार से परे सस्य सकार को धुट का आगम होता है, वा माने विकल्प से। तो सट संतः सटत संतः ये रूपों की सिद्धि करना है। इसमें पहले विच्छेद करेंगे, तो विच्छेद जब करेंगे तो षड धन संतः है। डासी धुट ये सूत्र कहता डात परस्य सस्य धुड़वा, डात से परे सकार को धुट का आगम होता है विकल्प से। तो हमारे पास यहाँ पर षड धन संता है, तो षड में डा है, इससे परे संता वाला सा है, तो जो संता वाला सा है इसको धुट का आगम होता है डासी धुट से, क्योंकि डासी धुट सूत्र कहता है डात परस्य, डा से परे, तो षड में डा है, इससे परे सस्य सकार को, तो संता वाला सा सकार है, इसलिए इसी संता वाले सा को धुट व धुट का आगम होता है विकल्प से। लेकिन अब जो धुट का आगम हुआ है सा को, ये सा के पहले हो कि सा के बाद में हो, इसके लिए आदंतौ टकितौ ये सूत्र कहता है कि टित हो तो आदि को और कित हो तो अंत को होता है। तो यहाँ पर टित है, अर्थात धुट में टा, ये टा की इत संज्ञा है, टा की संज्ञा होने से टित कहा जाता है। इसलिए सा के आदि में धुट का आगम हो गया तो सड धुट धन संतः ऊटा के इस संज्ञा तस्य लोपा से लोप, तो सड ध संतः बना। अब जब सड ध संता बना तो खरिचा सूत्र है, ये सूत्र कहता है खरि परे झलाम चरास्यु, खर प्रत्याहार परे होने पर झलों को चर होता है। तो जो संता वाला सा है ये खर प्रत्याहार में आता है। खा फा छा ठा था चा टा ता का पा सा सा, इसलिए खर परे हुए है। किससे? धा से। यानी धा क्या है? झल है। इस झल में धा आता है, झा भा घ ढ ध, तो धा जो है झल में आता है। तो खरीचा सूत्र से इस धा के स्थान पर चर हो गया। तो चर में कौन कौन अक्षर होते हैं? चा टा ता का पा सा सा सा, तो ये चर प्रत्याहार में होते हैं। अब इन अक्षरों में से ये ता ही क्यों हुआ? धा के स्थान पर ता हुआ है चर में, तो ता ही क्यों होगा? क्योंकि धा का स्थान दंत है और पूरे चर प्रत्याहार में ता का ही एक ऐसा अक्षर है जिसका स्थान दंत है, इसलिए धा के स्थान में ता हो गया तो बन गया ये सड त संता, ये रूप बन गया, इतना बना। जब इतना बन गया तो पुनः खरीचा सूत्र से जो सड में डा है और इधर आगे ता है तो ता झल में आता है। देखिए, झ भ घ ढ़ ध च ब ग ड़ द ख फ छ ठ थ च ट त, तो झल में आता है। अच्छा, हाँ, खरीचा सूत्र ये कहता खरी परे झलाम चरासिव। तो जो यहाँ पर सड त संता है, ये जो ता है ये खर प्रत्याहार में आता है। ख फ छ थ थ च ट त, तो खर परे हुए है, इसलिए जो सड वाला डा है इसको खरीचा से चर हो गया, चर में डा के स्थान में टा हो गया। पहले धाको ताक किया था खरीचा ने, अब डा और इधर ता है तो डा और टा ता का योग होने पर ये खरीचा सूत्र से डा के स्थान पर टा चर हो गया, इसलिए सटत संतः। और ये जो डहसी धुट सूत्र है ये विकल्प से धुट करता है, तो जिस पक्ष में इसने धुट नहीं किया था उधर सट धन संता है, तो खरीचा सूत्र से डा के स्थान पर टा हो गया, इसलिए सट संतः इस प्रकार से रूप बन गया। नश्च ये सूत्र पाणिनि अष्टाध्यायी के आठवें अध्याय के तीसरे पाद का तीस नंबर सूत्र है। ये नान्तात् परस्य सस्य धुडवा, नान्त से परे सका सस्य सकार को धुट धुट का आगम होता है, वा माने विकल्प से। तो सन धन सा है, हमको बनाना है सनत्सा संसह, तो इसका विच्छेद संधन सह। नश्च ये कहता नान्तात, नान्त तो सन में ना अंत में है ना है, इससे परे क्या है सह वाला सा, तो सकार को सह वाले सकार को विकल्प से धुट का आगम हो गया। किस सूत्र से? नश्च से। और ऊटा के इस संज्ञा तस्य लोपास लोप, तो सन ध सह बन गया।
अब धा और सा है तो खरीचा सूत्र से धा के स्थान पर चा हो गया, क्योंकि खर प्रत्याहार में सा वाला सा आता है और झल प्रत्याहार में ये धा आता है, इसलिए धा के स्थान पर खरीचा सूत्र से चर हो गया, तो चर में धा के स्थान पर ता हो गया, तो सनत्सह बन गया। अब जिस पक्ष में नश्च सूत्र ने धुट नहीं किया, क्योंकि विकल्प से करता है, तो उस पक्ष में सन धनसा है और वैसे ही मिल गया, तो संसा रूप की सिद्धि हुई। सी तुक ये कहता है पदांतस्य नस्य से परे तुगवा, पदांत नकार से परे, पदांतस्य नस्य पदांत नकार को से सकार परे रहते तुक, तुक का आगम होता है, वा माने विकल्प से। तो सैच छंभो सैच छंभो सैच शंभो सै शंभो, एक दो तीन चार, चार रूपों की सिद्धि करना है। तो हमारा इसमें सै शंभो बनाने के लिए संधन शंभु है। संधन शंभु। अच्छा, ये जो सीतुक सूत्र है ये पाणिनि अष्टाध्यायी के आठवें अध्याय के तीसरे पाद का इकतीस नंबर सूत्र है। तो हमारा जो सै शंभु बनाना है इसमें विच्छेद संधन शंभु है। सीतुक सूत्र कहता पदांतस्य नस्य पदांत नकार को, तो सन में ना पदांत नकार है, से परे सकार के परे होने पर, तो पदांत नकार अर्थात सन वाले नकार से परे शंभु वाला सकार है, इसलिए तुक का आगम होता है विकल्प से। तो नकार को तुक का आगम हो गया। जब नकार को तुक का आगम हुआ अब तुक किधर रहेगा? ना के तो आदंतौ टकितौ टित कितौ यस्योक्तौ क्रमाद्याय स्तः। टित हो तो आदि में, कित हो तो अंत में। तो तुक में का इत है, तो इसलिए सन वाला जो नकार है उसके बाद में होगा, ना के बाद में। तो सन तुक शंभु, उ का के इस संज्ञा, तस्य लोपा से लोप, सन त शंभु। एक तरफ वैसे ही सन शंभु है जिधर तुक नहीं हुआ। जब सन त शंभु हो गया तो स्तोश्चुनाश्चु, ये सूत्र कहता है सकार तवर्ग सकार चवर्ग के योग में सकार चवर्ग होता है। तो जो सन त शंभु है, ता तवर्ग है और शंभु वाला सा तालब्बी सकार पड़े हुए है, इसलिए ता के स्थान में चा हो गया। तो जब चा हो गया तो सन च शंभु रूप बन गया। जब सन च शंभु बना तो पुनः दोबारा स्तोश्चुनाश्चो, ये सूत्र कह रहा है कि यहाँ पर सन में जो ना है ये तवर्ग है और आगे चा है फिर शंभु है, तो चा आगे चवर्ग है, अर्थात तवर्ग चवर्ग का योग है। तवर्ग चवर्ग का योग है इसलिए यहाँ पे चवर्ग होगा। तो सन में जो ना है ये वर्ग का तवर्ग का पांचवा अक्षर ना है, इसलिए चवर्ग का पांचवा अक्षर या स्तोश्चुनाश्चो सूत्र से ना को या हो गया, श्चुत हो गया, तो सई च शंभु बन गया। जब सई च शंभु बन गया तो सूत्र षष्ठोटी है, वे कहता है कि सकार को छकार होता है अट प्रत्याहार परे होने पर। तो शंभु में जो सा है और उससे अट क्या परे हुए है, सा में जो आ है ये अट परे हुए है, इसलिए जो सा है सछोट सूत्र से सकार को छकार हो गया, विकल्प से करता है। तो जब छकार हो गया तो सई च छंभू रूप बन गया। एक पक्ष में जिस पक्ष में नहीं किया उस तरफ एक रूप तो सई च छंभू बन गया, जब सा नहीं किया तो सई च शंभू रूप बन गया। और जिधर सीतुक से तुक का आगम नहीं हुआ, क्योंकि ये तुक भी विकल्प से करता है, तो जिस पक्ष में तुक नहीं किया उधर संशंभु था और ना को स्तुश्चुनाश्चु से या हो गया, तो वे सही शंभु हो गया। एक तो और सछोट से सा को छा हुआ विकल्प से, तो एक तो सही शंभु, एक सही छंभु, जहां छा हो गया वहां सही छंभु, जहां सा छा नहीं हुआ सा को वहां सही शंभु। तो इस प्रकार से सही शंभु, सही छंभु, सही छंभु, सही च छंभु, सही शंभु, सही शंभु, इस प्रकार से चार रूपों की, चारों रूपों की सिद्धि हुई। जय श्री कृष्ण। वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय श्री कृष्ण।